नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ 72 मैं आर के राजपूत एक बार फिर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हमारे विशेष चर्चा में जुड़े हैं आर RDA के उपाध्यक्ष श्री शिव सिंह ठाकुर। इनके बारे में जानें, सरल व्यक्ति, काफ़ी लंबे समय से कांग्रेस की सेवाएं दे रहे हैं, बहुत ही सक्रिय हैं। स्वागत है खास कार्यक्रम न्यूज़ 72 के ठाकुर जी। कैसा महसूस कर रहे हैं इतनी बड़ी जिम्मेदारी आपको?
मुझे जो RDA के वाइस प्रेसिडेंट की जो ज़िम्मेदारी मिली है, उसमें बहुत ही मैं खुशी महसूस कर रहा हूँ। और मेरी जो एक ड्रीम था, सपना था कि RDA आना, क्योंकि शुरू से ही मैं RDA में जब दिग्विजय सिंह जी की सरकार थी, नरसिंह मंडल जी चेयरमैन थे, तब से मैं RDA आता रहा, बराबर हमेशा आता रहा। तो उससे मुझे RDA आने में, मुझे पद मिलने में बहुत खुशी हुई और मेरा एक सपना पूरा हुआ।
जी। काफ़ी प्रदेश अध्यक्षों के साथ आपने काम किया है, कैसा अनुभव लेकर आप RDA उपाध्यक्ष बन के कार्यकाल को आगे, आगे करेंगे और किस प्रकार के विकास कार्यों को आगे बढ़ाएंगे?
आ, मैं जो राजनीति की शुरुआत जो है मेरी, मैं राजीव गांधी जी से प्रेरणा लेकर मैं कांग्रेस में आया था।
जी।
राजीव गांधी जी का जो युवा थे, युवाओं के प्रति सोच थी एक देश को आगे ले जाने का, उनसे प्रेरित होकर मैं कांग्रेस में आया।
जी।
उसके बाद में हमारे अजय त्रिपाठी जी थे, अध्यक्ष थे शहर की यूथ कांग्रेस की। यूथ कांग्रेस की राजनीति प्रारंभ किया वार्ड से लेकर मैंने प्रदेश तक का राजनीतिक सफ़र पूरा किया है। उसके बाद मैंने जो है हमारे छत्तीसगढ़ राज्य बनने के बाद युवक कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष देवव्रत सिंह जी बने, तो उसमें भी मैं प्रदेश का कार्यालय प्रभारी था, वाइस प्रेसिडेंट था। उसके बाद शहीद नंद कुमार पटेल जी जब इस प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष बने तो उन्होंने फिर मुझे अपने साथ रखा, सेक्रेटरी बनाया, अटैच सेक्रेटरी, और काफ़ी ज़िम्मेदारी दिया उन्होंने। लेकिन दुर्भाग्य था कि शहीद नंद कुमार पटेल जी ढाई साल के कार्यकाल में ही नक्सली ने क्रूर हत्या कर दी उनकी। उस झीरम कांड हुआ जो पूरे देश और पूरे विदेश में जिसकी चर्चा थी, कुछ विघ्न तत्वों ने उनकी हत्या करवा दी।
झीरम कांड। जी। जी।
उसके बाद डॉक्टर चरणदास महंत जी प्रदेश अध्यक्ष बने और उन्होंने भी मुझे लगातार अपने साथ रखा, उसी अपने साथ अटैच रखा, उसी बॉडी को आगे बढ़ाया। उनके बाद भूपेश बघेल जी बने प्रदेश अध्यक्ष जी, उन्होंने भी मुझे अपने साथ रखा और लगातार मैं मुझे अपने साथ दौरे में ले जाते थे, अटैच रखे थे अपने साथ उन्होंने भी, और उन्होंने भी मुझे कार्यालय प्रभारी बनाया, सेक्रेटरी कार्यालय प्रभारी इंचार्ज, और उनके साथ भी मैं काफ़ी दौरा किया और बहुत अनुभव किया।
जी।
तो मैं देवव्रत सिंह जी, शहीद नंद कुमार पटेल जी, डॉक्टर चरणदास महंत जी, भूपेश बघेल जी, इनके साथ, और अभी वर्तमान में मोहन मरकाम जी भी हैं प्रदेश अध्यक्ष। तो अभी चूँकि प्रदेश में नई बॉडी सेक्रेटरी की नहीं आई है, इसलिए मैं उनके साथ भी अभी अटैच हूँ और समय समय पर मैं कांग्रेस की जो भी ज़िम्मेदारी माननीय मोहन मरकाम जी देते हैं, उसको भी करता हूँ। दस साल हो गया मुझे प्रदेश कांग्रेस कमेटी में अपना कार्य करते हुए और अभी भी लगातार कांग्रेस के लिए संघर्ष जारी है और आगे भी भारतीय जनता पार्टी को किस तरीके से पूरे देश में उखाड़ फेंकना है, उसके लिए हम पूरी प्लानिंग करते रहते हैं।
आज भी कुछ ऐसे वर्ग हैं जो ग्रामीण स्तर के RDA का मतलब नहीं समझ पाते। रायपुर डेवलप अथॉरिटी इसका नाम है। सर, अगर आरडी RDA को अगर सरल शब्दों में समझाएँ आप, क्या है RDA?
RDA इसका हिंदी नाम है रायपुर विकास प्राधिकरण।
जी।
वास्तव में जो रायपुर विकास प्राधिकरण शहरी क्षेत्रों के लिए जो शहर में विकास कार्य करना है, चूँकि गरीबों को जो है शहर में या गाँव से जो गरीब बेचारे काम धाम करने के लिए, अपने कार्य करने के लिए शहर आते हैं, उनको रहने के लिए मकान नहीं मिलता, किराए के मकान में रहते हैं।
जी।
तो और ऐसे लोग जो मध्यम वर्गीय परिवार के लोग हैं, जो किराए के मकान में रहते हैं शहरों में, जो दूर दराज से, अन्य प्रदेशों से या गाँव से जो यहाँ काम करने आते हैं, चूँकि राजधानी रहती है और शहर रहता है तो उन लोगों को मकान मुहैया कराते हैं हम।
जी।
इस ये है रायपुर विकास प्राधिकरण मतलब रायपुर का विकास जो है, कैसे करना है, कैसे चौक बनेगा, कैसे गार्डन बनेंगे, किस प्रकार से रायपुर का विकास हो, जिससे एक सुंदर शहर बने। इसके लिए जो है राज्य सरकार ने रायपुर विकास प्राधिकरण का निर्धारण किया, बनाया कि रायपुर को डेवलप करने की सोच, इसमें एक से एक इंजीनियर, एक से एक आर्किटेक्ट, अच्छे से अच्छे प्लानर को RDA में रखा गया और एक प्लानिंग की जाती है कि रायपुर का विकास किया जाए, सड़कें अच्छी बने, कई सड़कें बनाए हमने, कई अच्छी कॉलोनियाँ बनाए, पुरानी हमारी देवेंद्र नगर की कॉलोनी, शैलेंद्र नगर, टैगोर नगर, अभी कमल विहार, ऐसे कई कॉलोनियाँ हैं इंद्रप्रस्थ, जो गरीबों को, मध्यम वर्गीय परिवारों को अच्छे से अच्छा मकान, सुलभ सर, सुलभ मकान मिले, सस्ते दर में मिले और अच्छा मिले। ये है रायपुर विकास का प्राधिकरण का मतलब ये है कि जो अच्छे से कम सस्ते में अच्छे से अच्छा मकान मिले, गरीबों को मिले, मध्यम वर्गियों को मिले, नागरिकों को जीवन अच्छा स्तर में रहे, एक अच्छा जीवन जिए, बस स्वस्थ वातावरण में।
जी। नागरिकों का जीवन उससे अच्छा है। महत्वपूर्ण सवाल, आपने अभी झीरम हमले का जिक्र किया, आप वहाँ के गवाही हैं, साक्षात आपने महसूस किया उस चीज़ को, कुछ बातें शेयर करना चाहेंगे?
बिल्कुल, झीरम घाटी की घटना में मैं परिवर्तन यात्रा जो है लगातार शुरू से लेकर आखिरी तक, अंतिम तक मैं परिवर्तन यात्रा में शामिल था। शहीद नंद कुमार पटेल जी मुझे बहुत स्नेह करते थे और अपने साथ रखते थे।
तो झीरम घाटी की घटना में मुझे एक गोली भी लगी और 700 छर्रे जो बुलेट बुलेट के पार्टिकल हैं, वो आज भी मेरे कंधे में हैं।
जी।
और घटना तो बहुत ही विभत्स थी और सुपारी किलिंग था वो, क्योंकि नक्सली जो है पूछ पूछ के मार रहे थे, सही नाम ले ले के मार रहे थे और ऐसा लग रहा था कि नक्सलियों के सर में खून सवार है।
जी। नाम ले
और आज वो शहीद नंद कुमार पटेल जी को, महेंद्र कर्मा जी को, विद्याचरण शुक्ला जी को और भी वरिष्ठ नेताओं को, पूरे कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं को पूरा सुपारी ले लिए थे मारने के लिए। तो नक्सली जो है पूछ पूछ के मार रहे थे, नाम नाम ले नाम ले लेके मार रहे थे, दिनेश पटेल जी का नाम ले रहे थे।
जी।
तो एक प्रकार से वो सुपारी किलिंग हुआ, क्योंकि नक्सली कभी किसी को नाम लेके नहीं मारते, वो अपना एम पूरा करते हैं और चले जाते हैं। तो उसमें विपक्षी पार्टी थी, रमन सिंह जी खुद ही स्वीकार किए थे कि मुझसे चूक हो गई, उनकी सरकार ने सुरक्षा नहीं दी, जिसके कारण ये घटना घटी और हमारे कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेताओं की शहादत हुई।
महत्वपूर्ण सवाल एक और भी है, अपने राजनीतिक जीवन के बारे में बताइए। बहुत सारे उत्सुक हमारे दर्शक जानना चाहते हैं आपके राजनीतिक जीवन को, कैसे शुरुआत हुई, किस पद पर रहे?
वही मैंने बताया, दोबारा बताना चाहता हूँ कि राजनीति की शुरुआत राजीव गांधी जी से प्रेरणा लेकर मैं कांग्रेस में, मैं सिविल इंजीनियर हूँ।
जी।
बेसिकली मैंने सिविल इंजीनियरिंग किया, उसके बाद मैं पार्ट टाइम काम भी किया, लेकिन मुझे राजीव गांधी जी से प्रेरणा मिली, उनके कार्यों को देखते हुए मैं कांग्रेस में प्रवेश किया और उसके बाद लगातार मैं विभिन्न पदों में कांग्रेस पार्टी ने मुझे बहुत सम्मान दिया, कई पदों से शोभित किया। पहले मुझे वार्ड अध्यक्ष भी बनाए, वार्ड अध्यक्ष से शुरुआत करते करते फिर शहर शहर महामंत्री बना। शहर महामंत्री के बाद फिर जो है मुझे छत्तीसगढ़ राज्य जब अलग हुआ तो देवव्रत सिंह जी प्रदेश अध्यक्ष बने, उन्होंने मुझे प्रदेश का कार्यालय प्रभारी बनाया। प्रदेश स्तर की राजनीति प्रारंभ किया। मैं कार्यालय प्रभारी होने के कारण पूरे प्रदेश में दौरा करता था और उसके बाद फिर कुछ दिन विराम देने के बाद शहीद नंद कुमार पटेल जी प्रदेश अध्यक्ष बने।
जी।
उन्होंने मुझे अपने साथ रखा, अटैच सेक्रेटरी बनाया और पूरे कार्यालय की जिम्मेदारी मुझे दिए। बहुत स्नेह करते थे सारे। फिर उसके बाद राजीव गांधी राजीव भवन बनाने का पूरा प्रयास चालू किए शहीद नंद कुमार पटेल जी ने, शुरुआत किया, कई मीटिंग की, उसमें भी मुझे सचिव के रूप में रखा।
जी।
और उसके बाद दुर्भाग्य से झीरम की घटना में वो शहीद हो गए। उसके बाद डॉक्टर चरणदास महंत जी प्रदेश अध्यक्ष बने और उन्होंने भी अपने साथ रखा, उनके साथ भी मैं पूरा अनुभव लिया। शहीद नंद कुमार पटेल जी की कार्य प्रणाली को अच्छे से देखा, काम करने का मौका मिला, सीखने को मौका मिला। फिर डॉक्टर चरणदास महंत जी के साथ रहा।
और उनके साथ भी सीखने को मौका मिला। डॉक्टर चरणदास महंत के बाद माननीय मुख्यमंत्री जो वर्तमान में हैं भूपेश बघेल जी प्रदेश अध्यक्ष बने और उन्होंने भी बहुत स्नेह किया और मुझे सेक्रेटरी इंचार्ज का दर्जा दिया, अटैच किया अपने साथ और उनके साथ भी पाँच साल संघर्ष किया सरकार बनाने में। भूपेश बघेल जी की मेहनत, रात दिन दौरा करते थे, पैदल मार्च करते थे और हम माननीय मुख्यमंत्री जी को बधाई देते हैं कि उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के पंद्रह साल के भ्रष्टाचार के सरकार को उखाड़ फेंका और उनके साथ रहने का मुझे मौका मिला। उसके बाद अभी सरकार बनने के बाद मोहन मरकाम जी प्रदेश अध्यक्ष बने और चूँकि अभी नई बॉडी बनी नहीं है सेक्रेटरी की, बाकी कार्यकारिणी बन चुकी है, तो अभी भी मैं प्रदेश अध्यक्ष मोहन मरकाम जी के साथ हूँ। जब तक नई बॉडी नहीं बन जाती तब तक मैं अपनी जिम्मेदारी संभाल रहा हूँ। जो भी कांग्रेस पार्टी मुझे जिम्मेदारी देती है वो मैं पूरा करता हूँ। आगे भी जो कांग्रेस पार्टी कभी भी मुझे जिम्मेदारी देगी, मैं RDA के उपाध्यक्ष हूँ, लेकिन मैं आज भी कांग्रेस के लिए काम करने को तैयार हूँ, तन मन से काम करने को तैयार हूँ। जो भी हाईकमान कांग्रेस पार्टी मुझे जिम्मेदारी देगी, मुझे बनाने में, आज RDA उपाध्यक्ष बनाने में माननीय मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने मेरा सपना, मेरा ड्रीम पूरा किया।
काफ़ी लंबा समय तय करके आप यहाँ पर आए हैं। सर, एक महत्वपूर्ण सवाल एक और है, सरकार के इस ढाई तीन साल के कार्यकाल को आप कैसे देखते हैं?
माननीय मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी का कार्यकाल बहुत ही जनता से जुड़ा हुआ कार्य, जो भी निर्णय किए हैं आज, नरवा गरवा घुरवा बाड़ी, गोबर गोठान, आज बिजली जो है गोबर से बिजली बन रही है। माननीय मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी की इतनी बड़ी उपलब्धि है कि कई गौठाने बने, गायों के बारे में उन्होंने सोचा, गोबर से गैस और बिजली बना रहे हैं। ये हिंदुस्तान में एक मिसाल है। वो भारतीय जनता पार्टी जो गाय के नाम से राजनीति करती थी, लेकिन गाय को सिर्फ राजनीति के रूप में किया, उसको माननीय मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने बताया कि गाय का सम्मान कैसे, गाय हमारी माता है। और आज गाय किसान को ढाई हज़ार जो समर्थन मूल्य दे रहे हैं, आप भारतीय जनता पार्टी ने बोल के भी नहीं दिया। माननीय मुख्यमंत्री जी गांव की ज़्यादा सोचते हैं, शहरों को भी साथ लेके चल रहे हैं, सभी वर्गों को बराबर सम्मान देते हैं, सभी वर्गों को लेके चल रहे हैं। तो माननीय मुख्यमंत्री जी का आज तीन साल होने जा रहे हैं, जा रहा है कार्यकाल। माननीय मुख्यमंत्री जी सारा भारत वर्गों को, सभी जातियों को लेते हुए सब और महिलाओं को ज़्यादा सम्मान दे रहे हैं। महिला स्वयं समूह में आज देख रहे हैं आप, बहुत ही उनका कर्जा माफ़ कर दिए और उनका फीस बढ़ा दिए कि भाई जिनको एक लाख मिलता था उनको दो लाख मिलेगा, जिनको दो लाख मिलता था उनको तीन लाख, सारे कर्जे माफ़ कर दिए महिला स्व सहायता समूह को।
महिलाओं के लिए भी वो लगातार योजनाएँ ला रहे हैं और इसका परिणाम है कि स्व सहायता समूह आज महिलाओं के लिए एक जीवनी बन गया है। आज खुद आत्मबल, आत्मनिर्भर हो गई हैं महिलाएँ। आज माननीय मुख्यमंत्री जी भूपेश बघेल जी ने महिलाओं को छत्तीसगढ़ की आत्मनिर्भर कर दिया है और बहुत ही वो काम कर रही हैं और लोगों को स्व सहायता समूह से पैसा मिल रहा है।
गढ़बो नवा छत्तीसगढ़ का जो नारा दिया था वो सिद्ध होते दिखाई दे रहा है। सभी के कोई ना कोई आदर्श गुरु होते हैं, आप किसे मानते हैं अपने जीवन में आदर्श?
मेरे आदर्श राजीव गांधी जी रहे हैं, उन्हीं से प्रेरणा लेकर मैंने कांग्रेस की राजनीति में प्रवेश किया और उन्हीं को आज भी मैं उनके बताए हुए मार्गों पर चलता हूँ।
जी।
महात्मा गांधी जी भी मैं उनको भी आदर्श मानता हूँ, लेकिन चूँकि महात्मा गांधी जी को मैंने नहीं देख पाया, लेकिन उनके जो विचारों को फॉलो करता हूँ। लेकिन राजीव गांधी जी को मैंने देखा जब मैंने राजनीति की शुरुआत की, तो राजीव गांधी जी को मैं अपना आदर्श मानता हूँ। राजीव गांधी जी से प्रेरित होकर कांग्रेस में आया और उनके बताए हुए पद चिन्हों पे चल रहा हूँ। और वो और बाकी माननीय मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने मुझे आज RDA का उपाध्यक्ष बनाया, मैं भी उनका आभारी हूँ, उनको भी अपना आदर्श मानता हूँ। और सभी वरिष्ठ मंत्रियों को मैं अपना आदर्श मानता हूँ, सभी मैं आभारी मानता हूँ कि सभी ने मुझे ये सम्मान दिया है। और सभी कांग्रेस के वरिष्ठ नेता को भी मैं सम्मान करता हूँ कि उन्होंने मुझे इस पद में बुलाने के लिए माननीय मुख्यमंत्री जी, सभी वरिष्ठ नेता, माननीय मोहम्मद अकबर जी हमारे विभागीय मंत्री, उनका भी मैं आभारी हूँ। सभी कार्यकर्ताओं का भी आभारी हूँ कि जो मुझे इस सम्मान में भागीदारी हुए।
बहुत बहुत धन्यवाद सर जुड़ने के लिए, इतना कीमती समय देने के लिए। RDA उपाध्यक्ष बनने पर आपको बहुत सारी बधाई। हम आपके उज्जवल भविष्य की शुभकामना करते हैं। Thank you sir. और आप सभी देखते रहिए न्यूज़ 72, कैमरामैन गोविंद के साथ रायपुर।
देश प्रदेश की सभी खबरों एवं छत्तीसगढ़ की खबरों को देखते रहने के लिए हमारे YouTube channel news 72 Chhattisgarh पर Subscribe करें और उसके बेल आइकन को दबाएँ।